दोस्तों, अभी आप जो स्क्रीन में status video देख रहे हैं, इस तरह का status video बनाने के लिए आपको जो है वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है और यहाँ पे आपको KineMaster App यूज करना है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे है। यहाँ प्लस के आइकन में क्लिक करना है और वन रेशियो वन का फ्रेम ले लेना है। इसके बाद यहाँ आपको मीडिया के ऑप्शन पे आना है और आपको अपनी गैलरी पे आ जाना है और यहाँ से आपको एक वीडियो का क्लिप लेना है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है। अब आपको इस वीडियो को शुरू से कर लेना है और यहाँ लेयर के ऑप्शन पे आना है, मीडिया के ऑप्शन पे आना है और यहाँ आपको अपनी गैलरी से एक शायरी वाला पीएनजी इमेज ले लेना है। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। अब यहाँ पे जो इमेज है इसे आपको छोटा करना है और स्क्रीन में कुछ इस तरह से सेट कर देना है। इमेज को जो है अच्छे से सेट कर देना है। सेट करने के बाद यहाँ साइड में आपको इन एनिमेशन लिखा नज़र आएगा, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको वाइप डाउन, वाइप डाउन वाला इफेक्ट सर्च करना है और उसे सेलेक्ट कर देना है। इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको जो टाइमिंग है 2.5 सेकेंड कर देनी है। इसके बाद ऊपर जो है राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे जो हमारी ये पीली कलर की जो लेयर है इसको हम पूरा वीडियो के बराबर स्ट्रेच कर देते हैं। इसके बाद हम फिर से ऊपर राइट क्लिक कर देते हैं। अब हम इसे शुरू से कर लेते हैं। यहाँ फिर से हम लेयर के ऑप्शन पे आते हैं, मीडिया के ऑप्शन पे आते हैं और यहाँ पे आपको अपनी गैलरी पे आ जाना है। गैलरी से अब यहाँ पे आपको अपनी खुद की एक इमेज को ले लेना है। इमेज को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन दिख रहे हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा क्रॉपिंग का, आपको यहाँ पे क्लिक करना है और मास्क वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ शेप के ऑप्शन पे आ जाना है। यहाँ से आपको जो है लास्ट वाला ये शेप ले लेना है। शेप लेने के बाद यहाँ पे आप इसे अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। जो भी आपको साइज सही लगे वो आप सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको ऊपर राइट क्लिक कर देना है। अब आपको फ़ोटो के ऊपर क्लिक करना है और इसे छोटा करके स्क्रीन में अपने हिसाब से सेट कर देना है। तो मैंने यहाँ पे स्क्रीन में सेट कर दिया है। सेट करने के बाद आपको इसको भी पूरा वीडियो के बराबर स्ट्रेच कर देना है। इसके बाद ऊपर राइट क्लिक कर देना है। अब आपको वीडियो को शुरू से करना है, लेयर के ऑप्शन पे आना है, मीडिया के ऑप्शन पे आना है और आपको अपनी गैलरी से एक वीडियो क्लिप लेनी है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। कैंची के बगल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और ऑफ के जस्ट बगल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसे full screen कर देना है। अब ऊपर स्प्लिट स्क्रीन के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जो है ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पे आ जाना है। ब्लेंडिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको स्क्रीन वाला एनिमेशन सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको ऊपर राइट क्लिक कर देना है। अब आपको फिर से लेयर के ऑप्शन पे आना है, मीडिया के ऑप्शन पे आना है और आपको अपनी गैलरी से एक बॉर्डर का पीएनजी इमेज ले लेना है। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। अब आपको कैंची के बगल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और ऑफ के जस्ट बगल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ ऊपर राइट क्लिक कर देना है। अब अभी आपने जो इमेज ऐड किया है इसकी लेयर को भी पूरा वीडियो के बराबर स्ट्रेच कर देना है। इसके बाद आपको वीडियो को शुरू से करना है और यहाँ आपको जो है ऑडियो लगाने के लिए ऑडियो के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आप जो भी म्यूजिक या ऑडियो लगाना चाहते हैं उसको सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ आपको प्लस के आइकन में क्लिक करना है तो ये जो म्यूजिक है ऐड हो जाएगा। इसके बाद जो हमारा स्टेटस है वो बन के तैयार हो जाता है। इसे अपनी गैलरी में सेव करने के लिए लेफ़्ट साइड शेयर का बटन है, यहाँ पे क्लिक करना है और इसके बाद एक्सपोर्ट के बटन पे क्लिक करके आप इसे एक्सपोर्ट कर लें।